हलो दोस्तों。 कैसे आप। दोस्तों, अगर आपको पी एफ पासबुक से रिलेटट कोई इस्यू आ रहा है både यानि कि हिए आपके पी ए पासबुक में प्रोपर अमंग सो नहीं कर रहे है आपने पूरानी कमनी से पैसा ट्रांसफरर किया में हम इस सारे topics को cover करने वाले हैं तो आपने सही वीडियो choose किया है वीडियो को अन तक आप देखते रही है आपके सारे सवाल इस वीडियो में cover कर लिए जाएंगे और इसका क्या process होता है किस तरह से पास्बुक से लेटे अड़र इशू आ रहे है टेकनिकल इशू या अमाउंट से लेटर इशू उसको किस तरह से solve किया जाता है कहां पर complaint करनी होती है सब कुछ इस वीडियो में हम cover परने वाले हैं तो वीडियो अन तक आप देखते रहेएगा सारे information आपको मिदद जाएगी तो दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आपको बुजारियस है प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा मिलने वालों के साथ में जरूर शेयर करेज़ेगा और अगर चैनल पर नहीं है या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिएगे सब्सक्राइब वड़न को हिट कर दीजेगा और पास वाले बैल आइकन को हिट कर दीजेगा इस तरह के वीडियो आप से बीसे नहीं तो चली अब हम गूगल पर आ गया है और यहां पर simply हम टाइब करते हैं if EPFO, EPFO type करने के बाद में जो सबसे पहला option आता Employees Providence Organization, यहां पर हम क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद में यह EPFO की website हमारे सामने open हो गई है, हमें जाना है सबसे पहले services में employees, employees हमें select कर लेना है, यह करने के बाद में यहां पर नीचे की तरफ आपको दिख रहा हुआ services, services में आपको select करना है, register your grievance EPFGMS यानि इसको आपको select कर लेना है, यह करने के बाद में कुछ इस तरह का dashboard आपके सामने open हो जाएगा, आप देख पाएंगे यहां पर तो दोस्तो आज के वीडियो में हम इसी पर चर्चा करेंगे किस तरह से अगर प्रॉब्लम आ फेस कर रहे हैं उसको solve कर पाएंगे, तो यहां पर हमारे सामने कुछ option आ जाते हैं, पेफ मेंबर, पेंशनर्स, इम्प्लॉयर या आदर्स, तो दोस्तों आपका जो भी category आपको choose कर लेना है, अगर आपका वास बुक से इस्यू आ रहा है, तो आपको पी एफ मेंबर का जो option है, इसको आपको choose कर लेता हूं, और यहां पर अब हमसे पूछ रहा है, do you have claim ID? यानि कि अगर आपने पहले कभी रिव्यांस lodge किया है, तो आपके पास claim ID होगा, तो yes करना है, otherwise आप अगर नए है, पहली बार आप claim lodge कर रहा है, तो आपको no पर click कर देना है, यहां पर no पर में click कर देता हूं, आपको यहां पर डालना होगा और इसी कि द्वारा आप जो है, आपकी complaint रहुच कर सकते हैं, अगर पास्टुक से लोटर आपको कोई भी issue आ रहा है, तो मैंने यहां पर no डाल दिया है, यहां पर हमें जो security code दिया हुआ है, इसको हमें यहां पर type करना है, तो मैं फटा- नमबर हमारी email ID, phone number जो आदार से link है, अब हमें करना है gate OTP, तो दोस्तों जो आपका आदार से link mobile number है, जो PF में updated है, उसी पर OTP आएगा तो यह आप ज़रूर ध्यार रजएगा, आपके आदार में mobile link ज़रूर करवा लिजएगा, तो OTP आ गया है, simply जो OTP आपको यहां पर type क कर देना है, तो मैं पठावट से, जो भी OTP मेरो mobile पर आया है, यहां पर हमें type कर देता हूँ, submit पर हमें click कर देना है, verified हो चुका है, okay हमें कर देना है, okay करने के बाद में, आप simply हमें नीचे की तरफ आ जाना, यहां पर हम से कुछ यह detail पूछ रहा है, जो हमें घर देनी है, क्या mail है, female है, transgender है, जो भी है, आप चूज कर दीजिए, आपका address यहां पर यह पूछ रहा है, communication address, वह हमें यहां पर डाल देना है, तो मैं mail करके, जो भी address है, मैं पठावट से feel कर देता हूँ, आपका जो भी address है, आधार के अंदर, वह आपको यहां पर feel कर देना है, यह व और मिनने वालों के साथ में जरूर शेयर करेगा, तो चलिए, यहां पर देखिए, मैंने यहां पर डाल दिया है, country हमें select कर देना है, state, state, जो भी आपका state है, जिसमें भी आपका पी एफ office है, वह state आपको select कर लेना है, जिसमें भी आपका पी एफ local office है, यहां पर alternate contact number सकते हैं, यह करने के बाद में यहां पर हमें security code वापस से ही पूछ रहा है, तो वह हमें यहां पर जो लिखावा है, यहां पर टाइप कर देना है, यह करने के बाद में आप नीचे की तरफ हमारे सामने कुछ ग्रिवियांस डिटेल में select पी एफ number to lodge ग्रिवियांस अगेंस यानि के आप का किस company से related, आपको यहां बहुत सारी services दिख जाएगी जिस company में आपने काम किया है, वहां से related आपको मिल जाए, तो आपको mainly current ही select कर लेना है, क्योंकि current company में आप काम कर रहे है, तो वहां से आप complaint lodge कर रहे है, अगर आपका पुरानी कम्पनी है, तो वह भी पीएव office से है, employer से यानि company से related है, EDLI से related आपका issue है, या कोई pre-pension से related आपका issue है, तो दोस्तों हमारा जो हम बात करें, वो पीएव पास्बुग है, वो पीएव office से related हमारा issue है, तो हमें simply यहां पर पीएव office select कर लेना है, क्योंकि जो पास्बुग है, वह प्रोपर देख न related issues including amount not shown in passbook, यह वाला जो option है category हमें choose कर लेनी है, कि हमें हमारी पास्बुग में issue आ रहा है, प्रोपर डाउनलोड नहीं हो रही है, या प्रोपर शोर नहीं हो रहा है, amount जो हमें लगता है, वो दिख नहीं रहा है, अब आप क्या कर सकते हैं, या पर कुछ description भी आप डिख सक है, अगर आपका जो भी related issue आप face कर रहे है, चाहे डाउनलोड से related, या फिर आपका जो amount प्रोपर शोर नहीं कर रहा है, आपने amount transfer कर रहा है, previous company से, वो properly transfer नहीं हुआ है, कम amount transfer transfer हुआ है, so proper नहीं कर रहा है, जो भी issue है, आपको यहाँ पर type कर दे, तो मैं example के यहाँ पर simply लि showing as I have already, as I have already, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, applied, already applied for, applied for में यहाँ पर, applied for transfer, यह इस तरह से मैंने लिख दिया, तो दोस्तों, यह मैंने example के लिए, आप जो actual issue है, actual आपको जो problem face कर रहे हैं, वो आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन में लिखना है, यह लिखने के बाद में यह यहाँ पर upload document हमसे पूछ रहा है, तो आप यह optional है, आप चाहे तो choose file जो भी आप चाहे तो आप यहाँ पर passbook भी download करके यहाँ पर upload कर सकते हैं और attach कर देना है, तो वो as a proof रहेगा, ताकि आप यहाँ पर proper evidence देजिए, अब simply हमे add के button पर click कर देना है, यह सब कुछ करने के ब passbook, अब चाहे तो आप edit कर सकते हैं, अदरवाज simply आपको submit कर देना है, submit करते ही, आपके mobile पर एक registration number आ जाएगा, और यहाँ पर भी आपको registration number मिल जाएगा, उसको आप simply note कर देना है, future reference के लिए, तो दोस्तों, आपको फिर क्या करना है, submit करने के बाद में, तीन से चार दिन वेट करना है, वेट करने के बाद में, आपको क्या करना है, view status उपर आपको दिख रहा हूँ, वहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं, कि आपने जो यह problem जो grievance डाला है, उसे related क्या action PFO ने लिया है, यह PFO ने क्या action लिया है, तो आपको तीन से जार दिन तो वेट करना ही है, दो उसके बाद ही आपको जाकर चेक करना है, तो पी एफ ऑफिस जो भी grievance आता है, उसको बहुत ही serious ले लेता है, और within तीन से चार दिन आपको कुछ ना कुछ action देखने को मिल जाएगा, वहाँ पर कौन officer उसको handle कर रहा है, उसका नाम देखने को मिल जाएगा, सब कुछ जो आ status है, अभी आपका जो grievance लोज किया, उससे related जोगी issue है और आपको दियाँ पर दिखे जाएगा, तो दोस्तो इस तरह से अगर आपको पास रोज करके उसको स्वाल करवा सकते हैं, आपको अगर लगता है कि तीन चार दिन बाद भी कुछ नहीं हुआ है, तो आप से reminder भी वह वापस डाल सकते हैं, वही registration number डाल कर आप send reminder करेंगे, submit करेंगे तो वापस इनके बास में चला जाएगे, लेकिन ओविशलिया ऐसा होता नहीं है, तीन से चार दिन के अंदर अंदर उसमें कुछ ना कुछ वह action जरूर ले लेते हैं, अगर आपको लगता है upload document बाद में आप अपलोड करने हैं, तो भी वह आप बाद में यहां पर जाकर सेम प्रोसेस से अरेस्टेशन डाल कर अपलोड कर सकते हैं, तो दोस्तों इस तरह से आप पास में प्रेटेर इशू स्वाल कर सकते हैं, आयों वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक शेयर कर जूर कर दिया, थांक यू वरी मुच.